यस निधि बताइए।
सर जो आपने सेकंड क्वेश्चन कराया है ना,
हम्म हम्म।
उसका पीडी बता दो, वो समझ नहीं आया।
तो सेकंड प्लान का कैलकुलेशन देखो मैंने करके दिखाया हुआ है कि मैंने पुराने वाले का तो 25% का 25 लाख पे 9% ले लिया। यहाँ पे कहता है which alternative consider the best, आपका कौन सा ऑल्टरनेटिव बेस्ट है, और 2010 में भी du में पूछा गया था ये सवाल। आ, इसके बाद कौन सा है, ये भी सेम ही है। चलो पहले ये वाला कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं पहले क्वेश्चन। क्या कहता है क्वेश्चन में, the existing capital structure. Existing capital structure का मतलब अभी प्रेजेंट में जो हमारा कैपिटल है क्या है। तो प्रेजेंट में कैपिटल क्या कहता है हमारे पास भैया, इक्विटी जो है वो चार लाख चालीस लाख रुपए का है, सौ रुपए का, यानी नंबर ऑफ शेयर्स की बात करें तो चालीस हजार का शेयर्स है। रिटेन अर्निंग भी है, रिटेन अर्निंग पता है क्या होता है, प्रॉफिट को ही बोलते हैं। कई बार ईबीआईटी नहीं देगा तो रिटेन अर्निंग को ही प्रॉफिट मान के आगे बढ़ना होगा आपको, ठीक है। इसके बाद आपको प्रेफरेंस शेयर पहले से दे रखा है, डिबेंचर, ये सारा पहले से ही हमारा है। The company earn EBIT of 12% and the tax on income 30%। अब कहता है कंपनी ना 12% कमा रही है, तो जब कभी भी आपको पता ना चले 12% किस पे कमा रही है, तो ऑलवेज याद रखना कंपनी अर्निंग का जब रेशो देता है कि इतने परसेंट कमा रही है, तो वो टोटल कैपिटल के ऊपर हमेशा परसेंटेज कमाती है। तो हमारा यहाँ पे कैपिटल कितना है, 40 लाख, तो 40 लाख पे हमें 12% की कमाई होगी, दैट इज कितने हो जाएंगे 40 लाख पे 12%, चार लाख अस्सी हजार की इसकी क्या होगी, अर्निंग हो जाएगी। कैपिटल पे, इक्विटी पे मेनली कमाते हैं। अब आगे देख लेते हैं और क्या कहता है। The company want to raise 25 lakh रुपए कंपनी को एक्स्ट्रा चाहिए, यानी यहां से यहां तक कंपनी की पुरानी कहानी है। अब कंपनी 25 लाख रुपए और फंड चाह रही है फॉर इट्स एक्सपेंशन, उसके एक्सपेंशन प्रोजेक्ट के लिए। कंसीडर द फॉलोइंग ऑल्टरनेटिव। और कंपनी बोलती है कि भैया ये 25 लाख कैसे कैसे लिए जाएंगे, हम कुछ प्रपोजल बता रहे हैं। बोलती है एक काम करते हैं कि हम 20,000 इक्विटी 25 रुपए पर शेयर का इशू कर देते हैं। तो 20,000 इक्विटी 25 रुपए में पर शेयर करोगे तो कितने आ जाएंगे, 5 लाख रुपए आ जाएंगे, है ना। और कहता है इशू प्रेफरेंस शेयर कर देंगे 10%, मैं प-, पच्चीस इंटू बीस हजार कितने होते हैं, 5 लाख। कंपनी को चाहिए कितना, अच्छा ये शेयर 25 प्रीमियम है पर शेयर, तो यानी 125 का हो जाएगा ना, पहले 100 का तो था ही, तो 125 इंटू में 20,000, तो आपका वो 25 लाख ही आएगा, ठीक है ना। उससे कोई लेना नहीं है, प्रीमियम पे आ रहा है तो प्रीमियम से नंबर ऑफ शेयर्स डिसाइड करने में इजी रहेगा। कहता है चलो सारा का सारा प्रेफरेंस कर दें और सारा का सारा क्या कर दें हम, डिबेंचर कर दें। यहां तक कहानी समझ में आ रही है। पिछले वाले केस हो गया हमारा लगभग लगभग।
It is the project that P ratio of the company preference, uh, P ratio in case of equity preference and debenture. आपका क्या है 20, 17 और 16। पहले वाले में पी रेशो क्या है 20, दूसरे वाले में क्या है 17, तीसरे वाले में 16 respectively. Which alternative would be consider to the best, give the reason your choice. आपका सबसे बेस्ट कौन सा होगा? तो बड़ी सीधी सी बात है, बेस्ट कौन सा माना जाएगा सर, जहां का ईपीएस ज्यादा है। और क्योंकि यहाँ पे प्राइस अर्निंग शेयर की बात कर रहा है तो यहाँ पे हम मार्केट प्राइस भी शेयर्स का निकाल सकते हैं। मार्केट प्राइस शेयर्स का निकालने का फॉर्मूला क्या था, देखो हमने स्टार्टिंग में ही देख लिया था, इसलिए मैंने लिख दिया था कि आपको क्या पता है, प्राइस अर्निंग रेशियो पता है, आपको ईपीएस पता चल जाएगा, तो मार्केट प्राइस भी आप इजीली डिफरेंस करके निकाल लोगे, क्योंकि ये तो फाइंड किया जा सकता है आपका और ये आपको सवाल में गिवन है। तो इस सिचुएशन में देखा जाए मार्केट प्राइस, तो इस वाले फैक्टर में हम डिसीजन जो लेंगे वो किस बेसिस पे लेंगे, मार्केट प्राइस के ऊपर से लेंगे, ठीक है ना। चलिए कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, तो हम कितने प्लान बना ले यहाँ पे, नंबर वन, नंबर टू, नंबर तीन, यहाँ पे तीन ही प्लान बनने वाले हैं। एक बार अभी भी क्वेश्चंस पढ़ लीजिए आप, अगर आपको क्वेश्चन में डाउट है तो फिर आगे समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं क्वेश्चन पढ़ने के लिए टाइम दे रहा हूं, आप पढ़ लीजिए क्वेश्चन। अरे देखिए आप यहाँ पे रिटेन अर्निंग का क्या काम है सर, रिटेन अर्निंग आपका प्रॉफिट पुराने अर्निंग दे रखे हैं आपको। क्वेश्चन में कह दिया company earn profit EBIT 12% and tax on 30%, उसके ऊपर टैक्स कितना लग जाएगा हमारा, 30% टैक्स लग जाना है। चैप्टर है, हाँ पूरा। चलिए चालीस पचास, एक लाख पच्चीस हजार, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, अब यहाँ पे ईपी, ईबीआईटी क्या कह रहा है सर? ईबीआईटी ना बारह परसेंट है और द टैक्स ऑन इनकम। तो ईबीआईटी निकालने के लिए थोड़ा सा मैं पॉइंट डिस्कस कर लेता हूं। When EBIT given in percentage, जब आपको ईबीआईटी सिंपल दे दे जैसे पिछले सवाल में था तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन परसेंटेज दे दे तो हमेशा निकालेंगे हम टोटल फंड पे। और सर टोटल फंड क्या होता है? Equity share capital plus preference share capital plus reserve and surplus plus loan plus debenture plus कोई एडिशनल जो हम फंड रेज कर रहे हैं न्यू फंड, उसको मैं नाम दे देता हूं न्यू फंड। जो ये सारे फंड ऐड होके आएंगे उस फंड के ऊपर आपको लगाना है सम परसेंटेज किसका, ईबीआईटी का। ये ध्यान रखना है आपको ईबीआईटी निकालते टाइम पे। अगर सिर्फ इक्विटी है तो, तो इक्विटी पे लगा दोगे, अदरवाइज आपको जितने भी आपके, यानी मैं टोटलिटी में कहूं तो जो भी ये सारे डिबेंचर वगैरह हैं, करंट लाइबिलिटी इसमें कंसिडर नहीं करना आपने, ठीक है, एक बात ध्यान रखना है, करंट लाइबिलिटी आपको कंसिडर नहीं करना, ये सारा का सारा और न्यू फंड। कई बार सम टाइम आपको एसेट्स दे दे टोटल, वो तो टोटल एसेट्स पे ही वो परसेंटेज लगा दोगे, क्योंकि ऑनर का अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट क्या है बिजनेस के अंदर वो देखा जाएगा, जितने एसेट्स होंगे वो इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो कई बार ऐसा हो सकता है कि हमें किस पे लगाना पड़े सर, टोटल एसेट्स इनटू में ईबीआईटी का परसेंटेज हो सकता है, वैसे अभी क्वेश्चंस में आएगा नहीं। तो सर जो हमें क्वेश्चन करना है ईबीआईटी अगर निकालें तो सबसे पहले ईबीआईटी निकालने के लिए हमें फंड को पता करना है। सर फंड क्या होगा, चालीस लाख प्लस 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 और प्लस जो फंड रिक्वायर्ड है वो भी ले लेंगे, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, चालीस पचास पचास एक पच्चीस, एक करोड़ पच्चीस लाख। एक करोड़ पच्चीस लाख पे आपको बारह परसेंट अप्लाई करना है। तो प्लान नंबर वन, एक करोड़ पच्चीस लाख, पंद्रह लाख सभी में ईबीआईटी यही रहने वाला है। अब बात करते हैं इंटरेस्ट का। सर अब इंटरेस्ट देखिए, पुराने टाइम का भी इंटरेस्ट कंसीडर होगा, ऐसे नहीं कि आपको पुराने टाइम वाला इंटरेस्ट नहीं लोगे। प्लान वन में तो इंटरेस्ट है ही नहीं, समझ रहे हो, और पुराने टाइम का कोई इंटरेस्ट है? बिल्कुल है। कितने का इंटरेस्ट है? पच्चीस लाख का सेवन परसेंट, यानी एक लाख पिछहत्तर हजार, करेक्ट है। प्लान बी के अंदर देखा जाए तो प्लान बी के अंदर प्रेफरेंस शेयर है, तो यहाँ भी इंटरेस्ट नहीं है, तो वही पुराना आ जाएगा एक लाख पिछहत्तर हजार। प्लान थ्री में सारा का सारा इंटरेस्ट आने वाला है, तो पच्चीस लाख पे नौ परसेंट, तो आपका प्लान सी का मैं यहाँ कैलकुलेशन कर देता हूं। प्लान सी का, प्लान सी का कैसे आएगा सर? पहले से एग्जिस्टिंग में हमारे पास पच्चीस लाख था और उस पच्चीस लाख पे हमारा सात परसेंट तो था ही था, और प्लस नए वाला कितना आ गया पच्चीस लाख, और उसके ऊपर कितना लगाना है हमें नौ परसेंट, तो ये आएगा, टोटल कर लिया चार लाख आ गया। सब कुछ बच्चों को हो सकता है इंटरेस्ट में थोड़ी कंफ्यूजन हो, बाकी कंफ्यूजन वाली कोई चीज है नहीं, तो आप देख लीजिए। तो यहाँ पे क्या लिख लें सर, यहाँ पे लिख लेते हैं ई बी टी तेरह पच्चीस, तेरह पच्चीस और चार लाख, ग्यारह लाख। अब माइनस कर दो सर यहाँ से टैक्स, टैक्स रेट क्वेश्चन में गिवन था, टैक्स रेट थर्टी परसेंट है, तो थर्टी परसेंट आ जाएगा thirty nine seventy five hundred, और जब आप इसमें से माइनस करोगे तो आ जाएगा ई एटी, दैट इज आपका आ गया ninety two seventy five hundred. Same यहां आने वाला है नाइन्टी टू, और यहां पे अलग हो जाएगा तीस परसेंट है तो तीन तीस, और ये आ जाएगा सात लाख सत्तर। अब माइनस क्या कर दें सर, पीडी। क्या पहले पार्ट में पीडी है? बिल्कुल, तीनों पार्ट में ये वाला पीडी तो होगा ही होगा। पच्चीस लाख का कैसे निकला? दूसरे प्लान में पचास लाख हो गए हैं, तो मैं यहाँ कर देता हूँ। प्लान टू का या बी का कह लो, तो सर पच्चीस लाख का नौ परसेंट तो था ही, प्लस फिर से पच्चीस लाख का दस परसेंट है ना, प्लस ढाई लाख, चार पिछहत्तर। तीसरे वाले में तो सिर्फ वही रहेगा क्योंकि कोई डिविडेंड नहीं है, बस पुराने वाले डिविडेंड रहेगा। नौ सत्ताईस पाँच सौ, ये आ गया पैंतालीस सेवन जीरो। टोटलिंग आप चेक करते रहिएगा, मैं तो फटाफट कर रहा हूं। ये आ गया हमारा अर्निंग। अब नंबर ऑफ शेयर लिख लो सर। नंबर ऑफ शेयर्स लिखने की बात करें तो पहले वाले केस के अंदर इक्विटी कितने, बीस हजार, और पहले से चालीस थे तो साठ हजार। दूसरे वाले केस में पुराने इक्विटी रहेंगे, नए तो आएंगे नहीं, तो बीस, सॉरी चालीस, और यहां भी ये देखिए आप, आपको गौर करना है इस क्वेश्चन में किस पे, एक तो इंटरेस्ट पे देख लीजिए, किसी बच्चे को डाउट आ रहा है सर इंटरेस्ट, मैंने प्लान सी का थोड़ा अलग आ रहा था इंटरेस्ट इसलिए बता दिया। एक आप पीडी पे देख लीजिए प्रेफरेंस डिविडेंड का, प्लान वन में प्लान थ्री में तो सेम है क्योंकि वहां पे कोई एडिशनल फंड प्रेफरेंस शेयर हुआ ही नहीं था। प्लान टू में सारा का सारा प्रेफरेंस शेयर हुआ था, तो प्लान वन वाला तो जो पहले एग्जिस्टिंग वाला डिविडेंड था वो तो लिया ही लिया, और साथ के साथ जो न्यू आ गया वो भी ऐड करके मैंने दिखा दिया। थोड़ा इसको साफ लिख देते हैं। चलिए कैसे आया ये पीडी, सॉरी प्लान किसका मैं कर रहा हूं, प्लान टू का। पच्चीस लाख पुराने वाला इंटू में नौ परसेंट प्लस पच्चीस लाख नया फंड इंटू में दस परसेंट, ये लीजिए। चलिए नंबर ऑफ शेयर्स भी बता देते हैं कैसे आया। पहले वाले केस के अंदर बीस हजार नए वाले शेयर थे, ये नए वाले शेयर हैं, और पुराने शेयर्स हमारे कितने चले आ रहे हैं, चालीस। तो पहले वाले केस में चालीस पुराना और बीस नया, तो टोटल शेयर कितने हो गए, साठ हजार। दूसरे वाले केस में नया शेयर तो है ही नहीं, पुराना ही रह गया चालीस। तीसरे वाले केस में नया शेयर तो है ही नहीं, पुराना ही रह गया चालीस। बात खत्म।
अब ईपीएस निकाल ले यहाँ पे सर, ईपीएस डिवाइड करते जाते हैं, इलेवन पॉइंट इसका eleven point three one thirteen six. अब देखा जाए तो आपको पहले ही पता चल गया बेस्ट तो हमें थर्ड प्लान लग रहा है, है ना। बेस्ट प्लान कौन सा है हमारा? थर्ड प्लान लग रहा है। एक बार मार्केट प्राइस पे भी कंपैरिजन कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ने स्पेशली मार्केट प्राइस आपको पीई रेशो दे रखा है। जब आपको पीई रेशो दे दे तो आप मार्केट प्राइस निकाल सकते हो, क्योंकि आपके पास करंट प्राइस नहीं है, लेकिन ये पता है और ये पता है, तो मार्केट प्राइस कैसे निकलेगा आपका? आप जब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे, यानी अगर मैं मार्केट प्राइस निकालूं इज इक्वल टू क्या होगा, ईपीएस इनटू में पीई, यही होगा ना ईपीएस। इसको सॉल्व कर दिया तो अब देखा जाए मार्केट प्राइस हम निकालना चाहते हैं यहाँ पे, तो कैसे आएगा? हमें ये पता है ईपीएस और पीई रेशो पता है। पहले केस के लिए क्या दे रखा था, बीस, फिर सत्रह और फिर सोलह। चलिए अब निकाल लेते हैं मार्केट प्राइस। क्या होगा सर, पीई रेशो इनटू में ईपीएस, कर दीजिए मल्टीप्लाई इसको। सर दो सौ चौंतीस रुपए, one nine two one two, दो सौ अठारह रुपए। ठीक है, अब हमें प्लान, हमें दो चीजों पे फैक्टरिंग करना होता है डिसीजन, क्योंकि इस सवाल में हमें पी रेशो दे रखा था तो हम अपना फैसला मार्केट प्राइस पे सुनाएँगे और हमारे लिए बेस्ट कौन सा है, plan number one according to the market. आप दोनों कंक्लूजन लिख सकते हो, according to the market value of shares first plan is best, but according to EPS third plan, third है ना, हाँ थर्ड प्लान इज बेस्ट। दोनों कंक्लूजन में लिख सकते हो, एग्जामिनर को जो पिक करना होगा वो कर लो। क्या आ रहा है, गलत तो नहीं कर दिया? थर्टीन पॉइंट यही तो आ रहा है। हाँ ये माइनस देख लो सही किया है।
क्या आ रहा है देखो, ये ये ग्यारह लाख का थर्टी परसेंट और दो पच्चीस, पाँच पैंतालीस ही आ रहा है। हम्म। नहीं, नहीं, नहीं। इंटरेस्ट पच्चीस लाख पे नौ परसेंट, दो पच्चीस प्लस एक पचहत्तर, चार लाख। वो बुक्स में गलत दे रखा होगा देखो। हाँ क्या आएगा, क्या ये है यार, टू सेवन, ठीक है। देखिए क्वेश्चन सर, प्रीमियम का पॉइंट क्या हुआ, प्रीमियम का नथिंग, हमें नंबर ऑफ शेयर चाहिए था, प्रीमियम का कुछ भी नहीं करना होता है यहाँ पे, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रीमियम का पॉइंट का कोई रोल ही नहीं है। हाँ क्वेश्चन में ना एग्जामिनर चालाकी ये कर सकता था, एग्जामिनर ना मुझे ये क्वेश्चन में थोड़ा कमी, मैं बोलूँगा क्वेश्चन में एग्जामिनर ने बताया नहीं, क्वेश्चन यहाँ पे नंबर ना देके कह देता फुल्ली इशू, यहाँ पे अगर कह देता ना कि fully issue equity share capital at twenty five percent premium, ठीक है, अगर सवाल में ये कह देता ना तक यहाँ पे नंबर ना देके कंपनी ने पच्चीस लाख रुपए का इक्विटी शेयर इशू करा पच्चीस परसेंट प्रीमियम पे, तब क्वेश्चन थोड़ा और इंटरेस्टिंग हो जाता, तब आपको नंबर ऑफ शेयर्स निकालना पड़ता। और कैसे निकालते हैं आप सर, पच्चीस लाख और डिवाइडेड बाय एक सौ पच्चीस, जो कि निकल के आता आपका बीस हजार। लेकिन यहाँ पे सवाल में बीस हजार दे ही दिया तो कोई रोल ही नहीं बचा प्रीमियम का हमारा।
तो छह पच्चीस ही तो लिखा है। दो सौ अठारह आएगा इसका मार्केट प्राइस। अब पॉइंट फोर वगैरह आ गया कैलकुलेटर पे, मैं तो पूरी डिजिट ले रहा हूँ ना, thirteen point six two five, दो सौ अठारह आ रहा है, ठीक है, हाँ दो सौ अठारह है। अब एक बात ध्यान रखिएगा, बुक में कुछ बच्चे चेक कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि सर बुक में, बुक में ना उन्होंने इंटरेस्ट गलत निकाला हुआ तीसरे का, आप देख सकते हैं वो एरर होगा, मिसप्रिंट होगा, वो चीज आप देख लीजिए। कोई दिक्कत यहाँ तक बताइए। सर पी रेशो निकालना प्लीज रिपीट। पी रेशो कैसे निकाला जाएगा? ये रहा प्राइस अर्निंग रेशो, जिसको पीई रेशो कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। Current market price divided by EPS रख देते हैं, और हमने सवाल में निकाला है मार्केट प्राइस, तो उसका एक फॉर्मूला ड्राइव कर लिया। अगर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो मार्केट प्राइस निकल के आ जाएगा। बाकी पीई रेशो मेरे ख्याल आप जो बच्चे नए हैं आज, वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल में कब कौन सी क्लास में करवाया था, लास्ट क्लास में करवाया था ना शायद पी रेशो, तो वहाँ पे बड़े डिटेल में बताया था DP ratio, P, PE ratio, तो वो आप देख भी सकते हो। बाकी यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। एक बार इक्विटी का इंटरेस्ट, अरे इक्विटी पे कौन सा इंटरेस्ट आता है भाई? इक्विटी पे तो कोई इंटरेस्ट ही नहीं आता, इक्विटी पे इंटरेस्ट थोड़ी है, इक्विटी पे कुछ भी नहीं है। प्रेफरेंस डिविडेंड पे हो सकता है, ये मैंने बता दिया, इसका दो पच्चीस है, नौ लाख पे सीधा निकालोगे, यहाँ पे भी नौ, यहाँ पे भी नौ लाख पे, और इसके अंदर कैसे निकला है वो इसका प्लान टू का मैं साइड में बता ही रहा हूँ। अशरफ आपका कौन सा बैकलॉग है, कौन सा ये बता दो। 175 इंटरेस्ट ये इक्विटी पे, ये डिबेंचर पे है सर। डिबेंचर कैसे आए डिबेंचर? पहले से देखो पुराना डिबेंचर 25 लाख का था, पुराना डिबेंचर, उसके ऊपर 9% है, 7% ये रहा ना, इसके ऊपर 7% ही आया। क्लियर है? देखिए सर क्वेश्चन की बात करते हैं।
यहाँ पे भी तीन प्लान है और ईबीआईटी आपको क्वेश्चन में खुद ही गिवन है। क्या है ईबीआईटी दे रखा है? The company earning before tax चालीस हजार per annum, subject to tax का मतलब है टैक्स लगेगा, चालीस हजार है। कहता है भैया पहले चालीस हजार में तीनों केस को अप्लाई करके दिखाओ, फिर मान लो ईबीआईटी आपका अगर दस हजार और बढ़ जाता है तो फिर क्या फैसला होगा तीनों केस में, यानी कितने पॉइंट हो गए, तीन, दो कॉलम बन जाएँगे तीन तीन के। पहले आप इसको एक, सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर काम करोगे सर, चालीस हजार के ऊपर काम करना है। उसके बाद न्यू कॉलम जब बनाओगे तो दस, तो यानी दो क्वेश्चन हो गए, तो ये होमवर्क में रहेगा, बिल्कुल सेम पार्ट है, कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा है नहीं। ये मैं कराऊँगा आरपी रस्तोगी, ये भी ट्राई करिएगा होमवर्क में। इनडिफरेंस पॉइंट आगे स्टार्ट हो गया जो कि मैं करूँगा। सिर्फ दो क्वेश्चन दिए गए हैं आपको होमवर्क के लिए, एक सेवन पॉइंट सिक्स, एक ये आपका, एक ये, और एक मैं और क्वेश्चन दे देता हूं, मैंने कराया नहीं। फर्स्ट क्वेश्चन भी लिख लीजिए होमवर्क में। अब फर्स्ट क्वेश्चन होमवर्क में जो बच्चे आज नए ज्वाइन हुए हैं या फर्स्ट क्लास जो आज ले रहे हैं, उनको फर्स्ट क्वेश्चन में ये वाला पॉइंट निकालने में प्रॉब्लम होगा और ये वाला पॉइंट आप चेक कर लीजिएगा बस। ये आंसर है क्या, ये ये क्या दे रखा है देखना एक बार बुक में, एक दो जीरो। अच्छा ईबीआईटी फाइंड करना है अगर ईपीएस दे रखा हो तो एक बार ट्राई करिएगा, नहीं तो मैं अगली क्लास में तो ये करा दूँगा। अब जिस जिसके डाउट है वो देख लेते हैं।